हलो दोस्तो मेरे टेकनिकल वीडियो में आपका स्वागत है आप लोग कैसे हो उमिद करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे आज हम बात करेंगे इगेट प्रोजेक्टर आई-9 के बारे में इसकी इगेट प्रोजेक्टर आई-9 की हम आज अन्बोक्सिंग करेंगे आए देखते ह इसमें हमें क्या-क्या मिलता है हुआ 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 है अपरेट करने के लिए यह पावर देने के लिए एक केबल मिल जाता है हमें यह सेल्ट रिमोट के दोस्तो यह वीडियो की पिन है वीडियो दिखाने के लिए दोस्तो यह एक मिलती है यह हमें गाइडलाइन बुक मिल जाती दोस्तो और कुछ नहीं मिलता आई यह देखते हैं प्रोजेक्टर में हमें क्या-क्या चीच मिली है कि इगेट प्रोजेक्टर दोस्तो दोस्तो हमें हाँ से आपरेट करने के लिए इसमें कुछ बटने मिल जाती है और यह लेंस को फोकस करने के लिए और यह एक केप लगा हुआ होता है जो लेंस की सुरक्षा के लिए लगाया गया है अब इसके साइड में हमें दोस्तो देख सकते हो आप दो व्यस्वी स्लोट मिल जाते हैं एक HDMI स्लोट मिल जाता है और यह साउंड के लिए हमें दोनों प्लग मिल जाते हैं और यह हमारे PC में हम इसे अटेज कर सकते हैं पीछे की और दोस्तों हमें एक लेंस मिल जाता है जिससे हम रिमोट की साइटा से इसे अपरेट कर सकते हैं और इस साइड में दोस्तों हमें पावर के लिए स्लोट मिल जाता है और दोस्तों नीचे देखेंगे तो यह हमें प्रोजेक्टर को अज्जेस्ट करने के लिए एक बटन लगी हुई होती है हां दोस्तों एक चीज और हम भूल गए इसमें इसमें एक कार्ड मेंमुरी कार्ड लगाने का भी है क्ले इसलोट होता है यह हां पर उपर होता है कि दोस्तों और ऐसा कुछ इसमें हमें मिलता नहीं है कॉलिटी इसकी बहुत अच्छी है दोस्तों हमने इसे चला के देखें कि बहुत अच्छी कॉलिटी है और इसे हमने एमजॉन से पर्चेस किये कि यह हमें 5,990 रुपे का एमजॉन से मिला है दोस्तों हमने इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रेप्शन में दीए आप अगर खरीदना चाहते हैं तो वहां जाके इसे खरीच सकते हैं और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें जाहिन